साथियों नमस्कार। आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जो कि आपके पशु चिकित्सक फॉलो करते हैं और जो भी गाय भैंस लंबे समय से हीट में नहीं आ रही है या मान लीजिए हीपर है, बराबर वजन बराबर एज हो गई है, उसके बावजूद हीट में नहीं आ रही है, आपने कई मेडिसिन्स भी दे दी, फिर एक protocol पशु चिकित्सक फॉलो करते हैं जिसका नाम है GPG, यानी गोनेडोट्रोपिन प्रोस्टाग्लैंडिन गोनेडोट्रोपिन। ये GPG तीन इंजेक्शन है। जी मतलब गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है, पी मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन का इंजेक्शन लगाया जाता है और जी मतलब वापस जीएनआरएच का इंजेक्शन लगाया जाता है, यानी गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन दो बार लगाया जाता है, एक बार पहले एक बार प्रोस्टाग्लैंडिन के बाद। तो इसका क्या पूरा protocol होता है, कैसे हमें इसे फॉलो करना होता है, पशु चिकित्सक कौन सा इंजेक्शन कब लगाते हैं, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, गाय भैंस को हीट में लाने के लिए पशुपालक हर संभव प्रयास करते हैं और उस प्रयास की प्रमुख दो कड़ियां होती है, जिनमें से एक होती है डिवॉर्मिंग। अगर आपने अपने पशु की डिवॉर्मिंग करवा रखी है वेल एंड गुड, अगर नहीं करवाई है तो ऑक्सीक्लोजानाइड एंड लेवामिसोल जो साल्ट आता है उससे एक बार आप डिवॉर्मिंग ये GPG protocol फॉलो करवाने से पहले जरूर करवा दें, ये विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा बात आती है मिनरल्स की। कई प्रकार के ऐसे मिनरल्स हैं जो बच्चेदानी की ग्रोथ के लिए या जेनिटल ऑर्गन जो है उन्हें वर्क करने के लिए ज़रूरी होते हैं, वो आपके मिनरल मिक्सचर में मिलते हैं। किसी भी अच्छी कंपनी का दो kilo mineral mixture GPG protocol follow करने से पहले देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर दो किलो मिनरल मिक्सचर दे दें या एक महीने तक कोई भी ट्रेस मिनरल्स की बोलस, बोलस मतलब बड़ी बड़ी गोलियां जो मार्केट में आती है, साइक्लोमिन सेवन के नाम से आती है, एग्रीमिन आई के नाम से आती है, इसके अलावा टोटाविट स्ट्रॉन्ग के नाम से आती है, कोई भी बोलस एक महीने तक आप दे दें। उसके बाद अगर GPG protocol आपके पशु चिकित्सक से आप फॉलो करवाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहेगा। पशु चिकित्सक से क्यों? क्योंकि ये हार्मोनल ट्रीटमेंट है और हार्मोनल ट्रीटमेंट कभी भी अपने मन से नहीं करना है, पशु चिकित्सक की जांच और देखरेख से ही हमें करवाना है। मैं जानकारी के तौर पे आपको बता देता हूं कि GPG protocol में पहले मैंने आपको बताया तीन प्रकार के इंजेक्शन लगते हैं। पहला इंजेक्शन जीएनआरएच, दूसरा प्रोस्टाग्लैंडिन का, तो तीसरा वापस जीएनआरएच का। इसमें होता क्या है, पहला जो हम जीएनआरएच का इंजेक्शन लगा रहे हैं वो जीरो डे पे लगाया जाता है, यानी जब भी आप शुरू कर रहे हैं उसे हम जीरो डे बोलेंगे और जीरो डे पे जीएनआरएच लगाया जाता है। GnRH full form gonadotropin releasing hormone. तो ये हार्मोन जो है वो बुसरेलिन एसीटेट के नाम से मार्केट में मिलता है और बुसरेलिन एसीटेट के कई इंजेक्शन आते हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था, जैसे गायनारिच हो गया, रिसेप्टाल हो गया, फर्टिफिक्स हो गया, किसी भी अच्छी कंपनी का आप काम में ले सकते हैं। ये हमें ढाई एम एल इंट्रामस्कुलर लगाना है और पाँच एम एल लाना है, ढाई एम एल पहले दिन लगेगा और लास्ट वाला जो जी है यानी कि लास्ट में भी हमें और लगाना पड़ेगा। तो जीरो डे यानी जिसे हम पहला दिन बोलते हैं, वास्तव में उसे जीरो गिनेंगे, यहां से गिनती शुरू होगी। तो जीरो मान लिया और उस दिन हमने जीएनआरएस लगा दिया। उसके बाद सातवें दिन, सातवें दिन हमें प्रोस्टाग्लैंडिन का इंजेक्शन लगाया जाता है, लगाना है, जिसे हम बोलते हैं PGF two alpha. PGF two alpha मतलब दो प्रकार से पीजीएफ टू अल्फा मार्केट में मिलते हैं, एक तो आता है डाइनोफ्रोस्ट और एक आता है क्लोफेस्टानोल। तो डाइनोफ्रोस्ट ले लें, जैसे ल्यूटिलाइज इंजेक्शन काफी प्रसिद्ध हुआ था। इसके अलावा क्लोफेस्टानोल ले सकते हैं, जैसे प्रेगमा हो गया, वेटमेट हो गया। इसकी डोज जो है, ल्यूटिलाइज की डोज पाँच एम एल लगती है और ये जो आपके क्लोफेस्टानोल वाले हैं प्रेगमा, वेटमेट, इनकी जो डोज है वो दो एम एल इंट्रामस्कुलर लगाई जाती है। यानी सातवें दिन प्रेगमा, वेटमेट दो एम एल इंट्रामस्कुलर लगाना है। ये होगी क्लियर बात। इसके बाद नौवें दिन हमें वापस वही इंजेक्शन लगाना है जो हम पाँच एम एल लाए थे, ढाई एम एल उस दिन लगा दिया जीरो डे पे, तो नौवें दिन हमें ढाई एम एल और लगाना है, यानी two point five M L intramuscular, यानी मांस में ये लगेगा। ये लगने के बाद होगा क्या, पहला इंजेक्शन जीएनआरएस लगा। जीएनआरएस मतलब गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, जो कि हाइपोथैलेमस से निकलता है मस्तिष्क के और पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट कर करके और एफएसएच और एलएच हार्मोन निकालने की प्रक्रिया को चालू करवाता है, क्योंकि सुसुप्त अवस्था में पड़ी है, हीट में आ नहीं रही है, तो उस प्रक्रिया को वो चालू करवाएगा। यानी कि जो फोलिकुलर्स की लेयर्स चलती है, जो फोलिकुलर्स होती है ओवेरी में, उनकी लेयर को चालू करवाएगा। और जब ये लेयर चालू हो जाएगी उसके बाद वहां से अंडे जो है, जो प्राइमोडियल फॉलिकल्स जो है वो प्राइमरी फॉलिकल्स में बदलेंगे और आगे जाकर के फिर वो ग्राफियन फॉलिकल्स बनेंगे और फिर उनमें ओव्यूलेशन होगा। यानी ये प्रक्रिया चालू करवा देगा जो फॉलिकल बनने की है। उसके बाद सेकंड वाला जो हम लगाएंगे जीएनआरएच, उसमें क्या होगा, उससे पहले हमने प्रोस्टाग्लैंडिन लगा दिया है। प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करता है, सीएल को तोड़ता है, यानी सीएल जो काम कर रहा है उसे हटाता है। सीएल मतलब कार्पस ल्यूटियम, कार्पस ल्यूटियम को कार्पस एल्बिकस में बदलता है। एल्बिकस में जब वो बदलता है तो उसमें से प्रोजेस्टेरोन हार्मोन निकलना बंद हो जाता है। तो जब प्रोजेस्टेरोन हार्मोन निकलना बंद हो जाएगा और इधर से जो हमने लगाया था जीएनआरएच वो अपना काम कर रहा है, तो वो काम करेगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन नील होगा, तो एस्ट्रोजन हार्मोन की मात्रा कुछ बढ़ेगी, इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ेगी लेकिन कुछ बढ़ेगी। फिर हम सेकंड वाला लगाएंगे, उससे ओव्यूलेशन होने की संभावना 90% तक रहेगी। तो सेकंड वाला नौवें दिन जीएनआरएस लगेगा, यानी वापस वही इंजेक्शन, चाहे गायनारिस हो, चाहे रिसेप्टाल हो, फर्टिफिक्स हो, वही ढाई एम एल इंट्रामस्कुलर नौवें दिन लगेगा। ये लगाने के बाद नौवें दिन जब भी आपने लगाया वो समय नोट कर लें और उस समय से 16 से 20 घंटे के बीच एआई करवानी है। यानी 16 से 20 घंटे के बीच अगर हम एआई करवाएंगे तो उस समय सर्विक्स ओपन मिलेगी, सर्विक्स खुली मिलेगी, हो सकता है उसमें से तांते भी आए और कंसीव हो जाएगी हमारी गाय, भैंस या हिपर जो भी है। इसके अलावा अगर कंसीव नहीं भी होती है मान लीजिए, तो नेक्स्ट टाइम जब हीट में आएगी, यानी हमने जो दसवें दिन एआई करवा दी और उससे कंसीव होगी, वेल एंड गुड। अगर कंसीव नहीं भी हुई है तो हमने जो GPG protocol फॉलो किया है उसका फ़ायदा ये होगा कि उसमें अपने आप जीएनआरएस बनने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और जब भी 20 या 21 दिन बाद वो हीट में आएगी, खुल के हीट में आएगी और उस समय अगर हम एआई करवाएंगे तो कंफर्म कंसीव हो जाएगी। साथियों, GPG protocol को समझने से पहले आपको Estrous cycle को समझना पड़ेगा, हार्मोन कौन-कौन से होते हैं उनको समझना पड़ेगा, जिनके लिए हमने अलग-अलग वीडियोस बनाए हैं। वो वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देख लेना, क्योंकि उनको देखे बगैर आपको ये जो हार्मोनल वाली प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से समझ में नहीं आएगी। और जिन्होंने भी ये निवेदन किया था, कमेंट किया था कि GPG protocol के बारे में बताएं, तो मुझे उम्मीद है उनको पूरी जानकारी मिल गई है। इसके अलावा कोई भी ऐसी जानकारी मान लीजिए छूट गई हो या आपको एक्स्ट्रा चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें, हम उसे लेकर के आपके लिए वीडियोस बनाएंगे। आप सभी ये सोचते हैं कि हम आपके कमेंट्स को नहीं देखते हैं, जबकि आप गलत सोचते हैं। हम आपके सारे कमेंट्स को देखते हैं और कमेंट्स के हिसाब से ही आगे के पूरे के पूरे हमारे वीडियोज़ होते हैं। इसके अलावा जो भी प्रैक्टिशनर भाई मेरा वीडियो देख रहे हैं उनसे ये निवेदन रहेगा कि आप, हमारा एक चैनल है ramawat वेट्स क्लब, उस चैनल पर हम सारे इलाज प्रैक्टिकली बताते हैं, एक एक दवा की महीन जानकारियां, यानी कि छोटी से छोटी जानकारी, कौन सी दवा को कब प्रयुक्त करते हैं, कितनी डोज रखते हैं, ये सारी बातें हम उनमें क्लियर करते हैं। तो आप उसमें जाकर के देख लें। और बकरियों का इलाज जो भी करते हैं उन प्रैक्टिशनर्स भाइयों के लिए है ramawat गॉट केयर, और डॉग के लिए आपको पता ही है ramawat डॉग केयर।